स्वागत है दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी को Khelo India के जो selection process है उसके बारे में मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल समझाने वाला हूं। बहुत सारे प्लेयर्स को गलत इंफॉर्मेशन दी गई है इस Khelo India में जाने के लिए केवल एक सिंपल सा फॉर्म भरो और आपका काम हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। साथ में बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स ऐसा भी समझाते हैं कि Khelo India के लिए केवल डिस्ट्रिक्ट खेलो या फिर स्टेट खेलो या फिर कुछ जुगाड़ करो और आपका काम हो जाएगा, तो ऐसा भी नहीं है। ऐसे ही बहुत सारी गलत गलत इंफॉर्मेशन यूट्यूब द्वारा काफ़ी सारे लोगों को बताई गई है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को करेक्ट गाइडेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूं, जिसके बाद आपके मन में जो भी क्वेश्चंस हैं सारे के सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आ रहे हो और अगर आपको स्पोर्ट्स से रिलेटेड और ज़्यादा डिटेल्स रिक्वायर्ड है तो अभी के अभी आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल ये चैनल आप सभी के लिए बनने वाला है। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट अपडेट, अगर आप किसी भी यूट्यूब क्रिएटर्स को देखते हो जो भाई Khelo India की जर्सी पहन के वीडियो बना के आपको समझा रहा है कि Khelo India में जाना है तो डिस्ट्रिक्ट के भी थ्रू आप Khelo India के लिए जा सकते हो, तो भाई वो गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। काफ़ी सारे बच्चों ने मुझे काफ़ी सारी वीडियोस भेजी है कि देखो सर ये बड़े क्रिएटर हैं जो हमें समझा रहे हैं कि नहीं डिस्ट्रिक्ट खेल के भी हम जा सकते हैं, थोड़ा बहुत ट्रिक बता रहे हैं कि आप ऐसे करो ऐसे करो तो हो जाएगा। तो भाई पॉसिबल ही नहीं बनता है। Khelo India का गाइडलाइंस ही ये कहता है कि आप लोगों को कम से कम नहीं तो नेशनल के अंदर पार्टिसिपेशन करना ही पड़ेगा, तभी जाकर के आप लोगों को यहाँ पर मौका मिलने वाला है। तो प्लीज़ आप कुछ गलत जो चैनल्स हैं उनको फॉलो करना छोड़ दो। अब बड़ी अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की ये जो वीडियो है ये पार्ट टू का वीडियो बनने वाला है। पार्ट वन वाले वीडियो में मैंने बहुत कुछ समझा दिया है, अच्छा खासा तगड़ा वीडियो था जहां पर कैसे बच्चों को सिलेक्ट किया जाता है वो चीज़ें समझाई गई थी। अब इसके अंदर selection process आपको एक बार समझ में आ गया भाई किन बच्चों को सिलेक्ट किया जाता है। अब उसके बाद की चीज़ की भाई कैसे selection process आगे फर्दर प्रोसीड होता है वो चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में समझाने वाला हूं। तो पार्ट वन का भी वीडियो देख लेना, आपको थोड़ी और ज़्यादा नॉलेज मिल जाएगी। अभी अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की जो गलत इंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है, जिसके अंदर सबसे बड़ी और गलत इंफॉर्मेशन ये है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करो और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। किसी भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन से सिलेक्शन होने का जो चांसेस है वो बिल्कुल भी नहीं माना जाता है। हाँ, Khelo India की एक साइट है जहां पर आपको रजिस्टर करना पड़ता है कि हाँ मैं ऐसा ऐसा प्लेयर हूं, मैं इस इस गेम में रिप्रेजेंट किया हूं, मुझे Khelo India में आगे जाना है। वेबसाइट जेन्युइन है, बट ऐसा नहीं है कि एक बार आपने वहां पर रजिस्ट्रेशन कर दिया तो आपको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये गलत चीज़ भी आप अपने दिमाग से हटा दो। दूसरी गलत इंफॉर्मेशन कि Khelo India के लिए नेशनल खेलना ज़रूरी नहीं है। अगर आपने डिस्ट्रिक्ट खेला रहेगा, स्टेट खेला रहेगा, जबकि यहाँ तक भी बताया गया कि अगर आपने कभी भी नहीं खेला रहेगा तो भी आप यहाँ पर रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो ऐसा भी नहीं है।
नेशनल खेलना और उसमें मेडल लाना इंपॉर्टेंट बनता है हर एक सेक्टर में, चाहे जो भी क्लस्टर्स की आप बात कर लो वहां पर भी रिक्वायर्ड रहता है, E F I, S G F I हर जगह पर विनर्स को ही पूछा जाता है। चीज़ें समझ में आ गई। अगली बड़ी गलत इंफॉर्मेशन बताई जा रही है कि Khelo India में पार्टिसिपेट करने से आप लोगों को मौका मिलने वाला है कॉमनवेल्थ और ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट करने का, जहां पर एशियन गेम्स भी बहुत सारे लोग बता रहे हैं। तो भाई ये भी गलत ही इंफॉर्मेशन है। Khelo India के अंदर आपकी परफॉर्मेंस अगर अच्छी रहती है तो आप लोगों को कुछ पैसे वगैरह का देने का है, वो मैं आप लोगों को आगे समझा दूंगा। बट ऐसा नहीं है कि अगर आपने यहाँ पर गोल्ड मेडल वगैरह ला दिया तो आपको directly Asian games, Commonwealth game वगैरह वगैरह में भेजा जाएगा, तो ऐसा नहीं है। देखो बहुत सारे टाइम किया गया है कि अगर कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका परफॉर्मेंस ज़बरदस्त रहा है तब किया गया, बट ज़रूरी नहीं है कि अगर आप Khelo India में बहुत तगड़ा परफॉर्म करते हो तो आपको यहाँ से इतनी सारी फैसिलिटी तो मिलने वाली है, ठीक है, ऐसा भी नहीं है। हाँ, आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें रखी गई है जो मैं आगे भी समझाने वाला, बट ये भी गलत इन्फॉर्मेशन है कि नहीं मिलेगा ही मिलेगा, कुछ भी हो जाए आपको ओलंपिक में खेलने का मौका मिलेगा, तो ऐसा भी नहीं है। ओलंपिक का सफ़र अभी भी थोड़ा बहुत दूर है। हाँ, Khelo India में अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी तो आपको बहुत कुछ और भी मिल सकता है। नो डाउट आपको एक प्रोफेशनल लेवल की ट्रेनिंग भी वहां से मिल सकती है, ये भी चीज़ें बहुत बार दी गई है। आपको एक अच्छी खासी सिलेक्शन कमेटी के थ्रू अच्छी खासी पोस्टिंग पे भी रखा जा सकता है, जहां से आप अपनी ट्रेनिंग्स वगैरह का खर्चा निकाल सकते हो। ऐसी भी बहुत सारी चीज़ें की गई है, बट ऐसा नहीं कि आपको डायरेक्टली ओलंपिक के लिए भेज दिया जाएगा। अब इंपॉर्टेंट चीज़ों को स्टार्ट किया जाता है, जहां पर सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि Khelo India का सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। बहुत बार गोल्ड मेडल विनर्स को भी नहीं सिलेक्ट किया गया है, तो वो खुद परेशान हो जाते हैं कि भाई मुझे क्यों नहीं सिलेक्ट किया गया। तो वो भी चीज़ें मैं आप लोगों को वीडियोस में आगे समझाने वाला हूँ। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ कि Khelo India ज़्यादा पुराना भी नहीं है और ज़्यादा नया भी नहीं है। 31 जनवरी 2018 को इसकी इस्टेब्लिशमेंट की गई थी, उसके बाद से Khelo India के गेम्स को प्रोसेस किया गया है। कोविड नाइन्टीन का वगैरह का कार्यक्रम आ गया, जिसकी वजह से और ज़्यादा चीज़ों में डिले हो गया। थोड़े समय पहले ही Khelo India के यूनिवर्सिटी गेम्स को कंडक्ट करवाया गया था, उसके अंदर भी भाई ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखी गई थी हर एक यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से कि बहुत ज़्यादा टाइम के बाद ये गेम्स को कंडक्ट करवाया जा रहा था। ओके, अब अगली इंपॉर्टेंट अपडेट है कि Khelo India के अंदर कौन-कौन से गेम्स को इंक्लूड किया गया है, जो बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, तो वो भी डिटेल्स मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। ये है Khelo India के कुछ गेम्स। यहाँ पर बहुत सारे गेम्स बढ़ाए भी गए हैं और रोजाना बेस के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट यहाँ पर की गई है। बहुत सारे इंडिजीनियस गेम्स को भी यहाँ पर इंक्लूड किया, जिसका अपडेट मैं आप लोगों को फर्दर भी देने वाला हूँ। एक मेजर अपडेट दे देता हूँ Khelo India के लिए, खासकर एमपी के अंदर एक पूरा का पूरा स्टेडियम बिल्ड करवाया जा रहा है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। तो आगे आने वाले 2023-24 के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ज़बरदस्त गेम्स होने के काफ़ी ज़्यादा आसार दिख रहे हैं। अगर आप यहाँ पर सिलेक्ट होते हो तो आप लोगों को ट्रेनिंग्स वगैरह के लिए भी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ मिल सकती है। तो ऐसा बहुत कुछ अभी चालू किया गया है, इसका अपडेट भी मैं आप लोगों को फर्दर किसी और वीडियोस में समझा दूंगा। यहाँ पर आप लोगों को archery, athletics, badminton, basketball, Boxing, football, gymnastics, hockey, judo, kabaddi, kho kho, swimming, ऐसे बहुत सारे और भी गेम्स को यहाँ पर इंक्लूड कर दिया जिनका कंप्लीट अपडेट यहाँ से आप चेक कर सकते हो। अगर किसी को रिक्वायर्ड रहेगा तो ये जो डॉक्स आप देख रहे हो इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर चाहिए रहेगा तो। बाकी तो नॉर्मल सी चीज़ है, अगर आप स्क्रीनशॉट भी लेते जाओगे तो भी आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। Kabaddi, kho kho, swimming, shooting, table tennis, lawn tennis, volleyball, wrestling and weight lifting. तो ये है कुछ गेम्स जो यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं। इन सारे के सारे गेम्स के अलावा और भी बहुत सारे इंडिजिनियस गेम्स को भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया था दिसंबर 2020 के आसपास। इसमें अभी भी और भी काफ़ी सारे गेम्स आने वाले हैं। तो ये जो आप गेम्स देख रहे हो इनके अलावा भी बहुत सारे गेम्स अभी आने वाले हैं। Khelo India एक छोटा सा इनिशिएटिव लेने की कोशिश कर रहा है जहां पर वो टग ऑफ वॉर को भी इंक्लूड करने की कोशिश कर रहा है। रस्साकशी हम कहते हैं ना, उन गेम्स को भी इंक्लूड किया जाएगा। बहुत सारी चीज़ें अभी चल रही हैं, बहुत सारी अपडेट्स के थ्रू मैं आप लोगों को उनके बारे में भी डिटेल्स बताने वाला हूँ। अभी के टाइम पे न्यूली में योगा को भी Khelo India के अंदर इंक्लूड किया गया। तो अगर आप एक अच्छे खासे योगा इंस्ट्रक्टर वगैरह हो तो भी आप यहाँ पर अच्छा खासा मेडल और प्राइस तो भाई ज़बरदस्त यहाँ से मिलता ही है, तो ये भी आप लोगों को यहाँ से मिल सकता है। तो ये है कुछ इंडिजिनियस गेम्स जिनके अंदर अगर आपको महारत रहेगी, अगर आपको इनके बारे में नॉलेज रहेगी तो आप इनमें भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। अब अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की Khelo India में खेलने से फ़ायदा क्या मिलता है। हमने इतनी मेहनत तो कर ली, अब इस चीज़ का फ़ायदा क्या बनने वाला है। जो मैं आप लोगों को ऊपर गेम्स के बारे में डिटेल्स बताई थी ना, इन सभी के सभी गेम्स में से, ये सारे के सारे गेम्स में से दो बच्चों को पिक किया जाता है। मतलब हर गेम में से दो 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 ऐसे करके बच्चों को पिक किया जाता है, जिन बच्चों को आठ साल के लिए फाइव लाख रुपीस पर ईयर का पेमेंट दिया जाता है। तो भाई बहुत बड़ी बात होती है। काफ़ी सारे बच्चों को नोटिस किया गया है जिनके पास खाने तक के पैसे नहीं होते, मगर फिर भी वो अपने स्पोर्ट्स को एफर्ट देते रहते हैं। तो उन बच्चों के लिए चीज़ें काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल बनती है। स्पोर्ट्स सब कुछ बनता है। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा तो उनके लिए ये एफर्ट्स काफ़ी ज़्यादा बड़ा बनता है। तो मैं भाई बहुत ज़्यादा सैल्यूट करना चाहूँगा Khelo India को, इंडियन गवर्नमेंट को, जिन्होंने इतनी बड़ी इनिशिएटिव को लिया है। अब यहाँ पर जो दो प्लेयर को सिलेक्ट किया जाता है ना, वो परफॉर्मेंस बेसिस के ऊपर किया जाता है, ना कि अवार्ड विनिंग बेसिस के ऊपर। देखो बहुत सारे टाइम फर्स्ट सेकंड जो बच्चे रहते हैं उनको ही दे दिया जाता है, बट एक दो बार ऐसा भी नोटिस किया गया कि जो फर्स्ट सेकंड रहता है ना, उनमें से जो थर्ड वाला रहता है, क्या पता उसने ज़्यादा एफर्ट लिया रहेगा, ज़्यादा कोशिश की रहेगी, बट कोई ना कोई हादसे के कारण वो नहीं जीत पाया रहेगा। जैसे हमने भाग मिल्खा भाग देखी थी, उसके अंदर जो एक रेस होती है जो सिलेक्शन के लिए की जाती है, समझ रहे हो, जहाँ पर मिल्खा सिंह के पैर के अंदर वो पत्थर घुस जाता है, मगर फिर भी उनको सिलेक्ट किया जाता है। ऐसे भी बहुत सारे बच्चों को सिलेक्ट किया गया जिनका परफॉर्मेंस अच्छा था, भले वो जीत नहीं पाए थे, उनको भी यहाँ पर सिलेक्शन दी जाती है। ऐसी भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ यहाँ से प्रोवाइड की गई है।
एक बार अगर आपका Khelo India के अंदर नाम बन जाता है तो आप लोगों को प्रोफेशनल कोचिंग का भी काफ़ी ज़्यादा जगहों से मदद मिल जाती है। उसके साथ में जो भी पढ़ने वाले बच्चे रहते हैं उन सभी को स्पॉन्सरशिप, स्कॉलरशिप मिलती है, और जो नहीं पढ़ते हैं उनको केवल स्पॉन्सरशिप दी जाती है, बट उनकी स्पॉन्सरशिप 10 लाख रुपए तक तो भाई सालाना बेस के ऊपर बनती है। तो ये जो है Khelo India, ये नॉर्मल ऐसा नहीं है कि चलो आपने एक बार खेल लिया, जीत लिया, हो गया, अब कुछ नहीं, ऐसा नहीं है। इसके बाद भी आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती है। एशियन गेम्स के अंदर भी एक तरीके का मौका रहता है कि हाँ, जो भी सिलेक्शन कमेटी रहती है उनको भी आइडिया रहता है कि नहीं नहीं, इस बच्चे ने इस गेम के अंदर Khelo India में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, एक बार ट्रायल के लिए बुलाते हैं, देखते हैं कि भाई कैसा परफॉर्मेंस है। तो ऐसा भी काफ़ी सारे बच्चों के साथ किया गया है। तो ये था कुछ बेनिफिट्स जो बहुत सारे बच्चों को दी जाती है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ की Khelo India का सिलेक्शन कैसे होता है, चाहे वो टीम गेम हो गया, इंडिविजुअल गेम हो गया, वहाँ पर सिलेक्ट कैसे किया जाता है, वो चीज़ें मैं आप लोगों को समझाने वाला। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स यहीं पर गलती करते हैं, तो इस चीज़ के ऊपर थोड़ा ज़्यादा आप लोग फोकस करना। जो selection process है इंडिविजुअल गेमों के लिए, उसका मतलब क्या है कि जो सिंगल गेम्स है, जैसे एथलेटिक हो गया, रेसलिंग हो गया, ऐसे जो सिंगल वाले गेम्स हैं, उन गेम्स के लिए टॉप 8 प्लेयर को सिलेक्ट किया जाता है school game federation of India की तरफ से। एस जी एफ आई मतलब school game federation of India, जिसके जो टॉप के 8 लोग हैं उन लोगों को सिलेक्ट किया जाता है यहाँ पर। समझ में आ गया? थोड़ा ध्यान से समझना हर एक स्पोर्ट के लिए। अगर आप एथलेटिक्स के 100 मीटर में हो टॉप 8 में, तो आपको एथलेटिक्स के 100 मीटर के Khelo India के लिए सिलेक्ट किया जाएगा। वैसे ही अगर आप 200 मीटर में टॉप 8 में हो एस जी एफ आई के, तब जाकर के यहाँ पर आपको सिलेक्ट किया जाएगा Khelo India के 200 मीटर के लिए। ठीक है, ऐसा आप लोग नहीं कर सकते कि हाँ मैंने 100 मीटर के लिए अंदर नेशनल मारा था तो नहीं मुझे अभी सर 200 मीटर के अंदर भागना, तो ऐसा नहीं किया जाता। समझ में आ गया? और एस जी एफ आई मतलब school games federation of India, student game और कौन सा अलग-अलग गेम है वो नहीं, वो सब कुछ फेक है। ठीक है, ओरिजिनल के अंदर क्या आता है, school game federation of India. समझ लो प्लीज़, बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं, school game federation of India के नाम पे बहुत सारी चीज़ें चल रही है। ठीक है, student school game federation of India नहीं, student game federation of India नहीं, ये सब गलत है। एक ही सही है, वो है school game federation of India, जिसके टॉप 8 प्लेयर को हर एक इवेंट के थ्रू पिक किया जाता है। समझ में आ गई चीज़ें? अगली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 4 नॉमिनेशंस फ्रॉम फेडरेशन, ठीक है, 4 नॉमिनेशंस फ्रॉम फेडरेशन। अब यहाँ पर क्या होता है, अगर आप एथलेटिक्स की बात करते हो तो वहाँ पर एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया सबसे ज़्यादा टॉप पे आती है, इकलौती इंडिया की रजिस्टर्ड फेडरेशन है, तो यहाँ के बच्चों को सबसे पहले मौका मिल जाता है। ओके, उसके बाद जो रिकॉग्नाइज्ड फेडरेशन से बहुत कम है इंडिया में, ठीक है, नाम नहीं लिया जा सकता कि भाई कौन सी रियल है कौन सी फेक है, थोड़ा गलत हो जाएगा, बट हाँ जो भी रिकॉग्नाइज्ड फेडरेशन है उन फेडरेशंस के कुन बच्चों को यहाँ पर मौका दिया जाता है।
अब इसके अंदर कौन-कौन सा फेडरेशन आता है, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो ही बना दी है, तो प्लीज़ आप लोग उस वीडियो को चेक करना, आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ जाएगी। उसके बाद अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक बच्चे को सिलेक्ट किया जाता है सीबीएसई क्लस्टर्स के थ्रू। अब ये भी क्या है, इसके ऊपर भी बड़ी वीडियो बना दी गई है। इस वजह से ये चैनल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, हर एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को कवर किया जाता है। तो सीबीएसई क्लस्टर के जो गेम्स होते हैं उनमें से एक बच्चे को सिलेक्ट किया जाता है जो एक पर्टिकुलर गेम के अंदर है। अगर आप सीबीएसई क्लस्टर के अंदर 100 मीटर के टॉप के एथलीट हो तब आपको यहाँ पर डायरेक्टली मौका मिल जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट अपडेट, ये जो नॉमिनेशंस होती हैं इनके अंदर क्या रहता है कि पहले आप लोगों का एक ट्रायल भी कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है, तो वो चीज़ों का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद एक बच्चे को सिलेक्ट किया जाता है होस्ट स्टेट की तरफ से। इसका मतलब क्या होता है कि जो भी स्टेट के अंदर Khelo India के मैचेस हो रहे हैं वहां से एक बच्चे को मौका मिलता है इन गेम्स के अंदर पार्टिसिपेट करने का। तो वो स्टेट डिसाइड करता है कि हमारे कौन से बच्चों को इन गेम्स के अंदर भेजना है। तो वो स्टेट एसोसिएशन हो गई या फिर नेशनल एसोसिएशन हो गई उस स्टेट की, वो डिसाइड करती है कि हमारे स्टेट से ये बच्चा इस गेम के लिए जाने वाला है। तो ऐसे ही हर एक गेम के लिए 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, 800 मीटर जो भी गेम है सभी के लिए एक एक बच्चे को भेजा जाता है। इसका जो सिलेक्शन है ये सारी की सारी चीज़ें स्टेट के ऊपर छोड़ दी जाती है, उनको जैसे करवाना है वो वैसे करवाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे बच्चों के साथ घोटाला होता है, भाई पैसे दे करके बहुत सारे बच्चे आ जाते हैं, ये गलती आपको करना नहीं है। नो डाउट कि भाई यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें चलती है, तो ऑब्वियस सी बात है, नॉर्मल सी चीज़ें हर जगह पर होती है कि भाई बहुत सारे लोग घूस दे देते हैं जिससे उनको यहाँ पर खेलने का मौका मिलता है। बट हाँ, अगर आप ये चीज़ें करके भी यहाँ पर सिलेक्ट हो के अच्छा परफॉर्मेंस करते हो, मेडल विनर बनते हो, तो अलग बात बनती है। बट अगर आप सिर्फ यहाँ पर आना चाहते हो ताकि आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाए, तो भाई वो चीज़ें बेकाम की होती। ओके, अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वाइल्ड कार्ड एंट्री। अब ये वाइल्ड कार्ड एंट्री क्या होता है, जो भी स्टेट एसोसिएशंस हैं पूरे के पूरे इंडिया में से, वो डिसाइड करती हैं कोई भी दो बच्चों को भेजने के लिए जो नेशनल के अंदर क्वालिफाई नहीं कर पाए। ओके, होता है, बहुत सारे टाइम देखा है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो ट्रायल्स में सिलेक्ट नहीं होते हैं, बट हाँ उनका परफॉर्मेंस तगड़ा रहता है, मेडिकल रीजंस की वजह से वो नहीं क्वालिफाई करते या फिर कोई भी और रीज़न होता है जिस वजह से वो नहीं क्वालिफाई कर पाते हैं, तब उनको यहाँ पर वाइल्ड कार्ड एंट्रीज के लिए सिलेक्ट किया जाता है, जो हर एक गेम में दो-दो बच्चे रहते हैं। इसका भी ट्रायल्स होता है, तो यहाँ पर भी ट्रायल्स कंडक्ट करवाए जाते हैं। ये जो चीज़ है यहाँ पर ट्रायल्स होता है, इसके अंदर ट्रायल्स होता है। ओके, ये दोनों की दोनों चीज़ों के अंदर ट्रायल्स कंडक्ट करवाए जाते हैं और बाकी सारे में तो भाई डायरेक्ट होता है, बट ये दो चीज़ के अंदर ट्रायल्स कंडक्ट करवाए जाते हैं। समझ में आ गया कि इंडिविजुअल गेम्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं। अब मैं आप लोगों को फटाफट बता देता हूँ टीम गेम्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें कंडक्ट होती हैं। तो ये जो आप चीज़ें देख रहे हो ये सारी की सारी चीज़ें टीम गेम्स के लिए हैं। हॉकी हो गया, कबड्डी हो गया, खो खो हो गया, ये सारी के सारे टीम गेम्स हैं। इनके अंदर कैसा रहता है कि जो टॉप 4 प्लेयर्स हैं एसजीएफआई के फेडरेशंस की तरफ से, उन लोगों को यहाँ पर मौका मिलता है।
समझ में आ गई चीज़ें। टीम गेम्स में कैसा होता है कि यहाँ पर ट्रायल्स ही ट्रायल्स होते रहते हैं, ओके, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी टीम्स रहती हैं तो उनके ट्रायल्स ही ट्रायल्स को कंडक्ट करवाया जाता है। टीम्स जो रहती है वो शफल हो जाती है, ये चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना। टीम यहाँ पर बहुत ज़्यादा शफल होती है। दो बच्चे जो रहते हैं वो नॉमिनेशन फेडरेशन की तरफ से आते हैं, ओके। ये चीज़ें भी प्लीज़ वो वीडियो को देख लेना, उसके अंदर सब कुछ समझा दिया गया है। होस्ट मतलब जो भी स्टेट Khelo India को कंडक्ट करवाता है उनको यहाँ पर मौका मिल जाता है। एक जो रहता है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की तरफ से होता है, तो ये भी इन शॉर्ट होस्ट की तरफ से ही आ गया, बट ऑर्गेनाइजिंग कमेटी वो रहती है जो Khelo India के अंदर बड़ी स्पॉन्सरशिप देती है, तो उन लोगों को यहाँ पर मौका मिलता है अपने एक ना एक प्लेयर को यहाँ पर भेजने के लिए। तो ये रहता है टीम गेम का काम, जहाँ पर अलग-अलग रहता है। देखो बहुत सारे टाइम ऐसा भी देखा गया है पूरी की पूरी टीम को ही ले लिया जाता है, बहुत सारे टाइम ऐसा गया है कि जिसके अंदर एक या दो प्लेयर को सिलेक्ट किया गया है, तो वो टोटली डिपेंड करता है इंडिविजुअल के परफॉर्मेंस के ऊपर। अगर एक ऐसी टीम है जो कि भाई अनबीटेबल है, मतलब भाई उसको कोई हरा ही नहीं सकता है, वो डायरेक्टली टीम को सिलेक्ट कर लिया जाता है और बाकी सारी टीम जो रहती है वो फॉर्म की जाती है। टीम गेम का थोड़ा ज़्यादा लोचा चल रहा है, मतलब थोड़ी ज़्यादा चीज़ें क्लियर नहीं हो रही है कि काफ़ी सारे लोग ऐसा समझाते हैं कि नहीं यहाँ पर सिलेक्शन के लिए पूरा टीम लिया जाता है। काफ़ी सारे लोग ऐसे भी बताते हैं कि यहाँ पर सिंगल सिंगल प्लेयर को सिलेक्ट किया जाता है, बाद में उनको ट्रायल्स वगैरह कंडक्ट करवाए जाते हैं, उनको एक टीम बना के दी जाती है जहाँ पर वो प्रैक्टिस करते हैं और अपनी टीम की सिनर्जी बिल्ड करते हैं। ऐसा भी देखा गया। तो वो टोटली डिपेंड करता है Khelo India की सिलेक्शन कमेटी के ऊपर। अब अगली इंपॉर्टेंट अपडेट है selection procedure जो रखे गए हैं आर्चरी, बैडमिंटन और शूटिंग के लिए। ये तीन अलग-अलग स्पोर्ट हैं जिनका सिलेक्शन फैक्टर बाकी स्पोर्ट गेम से थोड़ा अलग रखा गया है। जहां पर एसजीएफआई के जो टॉप 16 प्लेयर्स हैं उनको मौका मिलता है यहाँ पर ट्रायल्स देने का। एट जो रहता है वो नॉमिनेशन फेडरेशन की तरफ से आता है, जो कि एक रिकॉग्नाइज फेडरेशन होनी चाहिए। उसके बाद एक जो बच्चा रहता है वो आता है सीबीएसई क्लस्टर की तरफ से। वहीं पर एक और जो रहता है वो रहता है होस्ट स्टेट, कौन सा स्टेट कंडक्ट करवा रहा है उनकी तरफ से आता है। और वहीं पर एक आता है जो कि रहता है ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की तरफ से। समझ में आ गया। यहाँ पर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का मतलब ऐसा रहता है जो भी Khelo India को एक तगड़ा स्पॉन्सर देता है वो भाई ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बन जाती है। जैसे अगर आप आईपीएल की बात कर लो तो वहाँ पर टाटा आईपीएल करके आता है। इसका मतलब क्या है कि टाटा आईपीएल ने इन चीज़ों को ऑर्गेनाइज किया है, समझे। तो ऐसे ही Khelo India की जो भी कंपनी ऑर्गेनाइज करती है वो अपने एक प्लेयर को यहाँ पर भेजती है। चीज़ें समझ में आ गई कि कैसे सिलेक्शन की जाती है, क्या चीज़ें होती हैं। कुछ भी डाउट रहेगा कमेंट सेक्शन के अंदर आप मुझे सारी की सारी चीज़ें पूछ सकते हो। Khelo India में जीतने से क्या फ़ायदा होता है वो भी चीज़ें समझ में आ गई। अच्छा परफॉर्मेंस करने से क्या फ़ायदा हो गया वो भी चीज़ें समझ में आ गई। कुछ भी डाउट रहेगा कमेंट सेक्शन के अंदर आप मुझे सारी की सारी चीज़ें पूछ सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन को प्लीज़ चेक करते हुए जाइए, काफ़ी सारी चीज़ों को वहाँ पर अपडेट कर दिया है। आज की वीडियो में बस इतना ही था, मिलते एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।